नमस्कार, कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए कंप्लीट लॉकडाउन का जो ऐलान किया गया, उसका सबसे बड़ा असर, उससे सबसे ज्यादा प्रभावित दिहाड़ी मजदूर और छोटे काम धंधों में लगे हुए लोग हुए हैं। ये ऐसे लोग हैं जो रोज कमाने और रोज खाने वाले लोग हैं। ये अपने गांवों को छोड़कर महानगरों में नौकरी करने के लिए गए, लेकिन कंप्लीट लॉकडाउन के ऐलान के बाद इनके पास कोई रास्ता नहीं बचा और ये अपने घरों को लौटने के लिए मजबूर हुए। लेकिन कई जगहों पर ऐसी सूचनाएँ हैं कि इन्हें इनके गांव में भी नहीं जाने दिया जा रहा है, तो इनकी मुश्किलें इससे और ज्यादा बढ़ गई हैं। हालात इस कदर खराब हैं कि कंप्लीट लॉकडाउन के बाद मुंबई, जहां लाखों दिहाड़ी मजदूर काम करते हैं, इसी तरह दिल्ली, नोएडा, पंजाब, हरियाणा, इन सारे राज्यों में, इसके अलावा दक्षिण के भी राज्यों में जहां जहां बड़ी संख्या में दिहाड़ी मजदूर काम करते हैं, उद्योगों में लगे हुए जो छोटे कारोबार करते हैं, छोटे काम धंधों में लगे हुए लोग हैं, वे सारे के सारे लोग इस लॉकडाउन की सबसे बड़ी मार झेल रहे हैं। हालांकि सरकार ने घोषणा इस बात की की है कि इन सारे लोगों को, जो लोग जिनके काम धंधे ठप हो गए हैं, जो 80 करोड़ गरीब लोगों को सरकार ने कहा कि उनको अगले तीन महीने तक पांच किलो आटा या चावल दिया जाएगा और एक-एक किलो दाल भी दी जाएगी। लेकिन सवाल यह है कि ये जो दिहाड़ी मजदूर हैं, ये अपने घरों से दूर, गांवों से दूर, महानगरों में हैं और वहां पर इनके पास राशन कार्ड की सुविधा नहीं है, क्योंकि इनका जो राशन कार्ड है वो इनके मूल राज्य में जहां के ये रहने वाले हैं वहां है। तो ऐसे में बहुत लाखों की संख्या में ऐसे लोग हैं जिनके पास अपने राशन कार्ड ना होने के कारण उन्हें कोई सुविधा ही नहीं मिल पाएगी। जो सब्सिडी वाला राशन जिसकी बात सरकार कर रही है वो उन्हें नहीं मिल पा रहा है। और ऐसे में ये जो सारे लोग हैं, ये जो चैरिटेबल संस्थाएं हैं, जो स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, उन पर निर्भर हैं। लेकिन सवाल यह है कि ये चैरिटेबल संस्थाएं कब तक खाना बांटेंगी और कब तक इन लोगों का, ये लोग बिना काम धंधे के कब तक बैठे रहेंगे, क्योंकि कंप्लीट लॉकडाउन का जो ऐलान है वो तो 21 दिन का है। लेकिन अगर कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले नहीं रुके, जैसे बीते तीन दिनों में बहुत तेजी से मामले बढ़े हैं, तो ऐसी स्थिति में सरकार लॉकडाउन को आगे करेगी या रोकेगी, ये इस पर एक बहुत बड़ा सवाल है। अगर लॉकडाउन जारी रहा तो उसके बाद जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं, जो आर्थिक गतिविधियां हैं, उनके शुरू होने में भी समय लगेगा, क्योंकि बीते काफी दिनों से रोज काम धंधे बंद है। तो ऐसी स्थितियों में इन ये जो लोग हैं ये खासे परेशान हैं और इन लोगों की स्थिति यह है कि इन लोगों के पास अभी एक तो काम नहीं है, दूसरा राशन कार्ड होने के कारण इनको जो सब्सिडी वाला राशन है या जो सरकार ने जो घोषणा की है वो राशन मिलना इन्हें मुश्किल हो रहा है। तो ऐसी स्थितियों में इनके सामने बहुत बड़ी मुश्किल है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कोरोना की जो मार है, जो जिसके लिए मैं दुनिया भर में इस बात की चर्चा की जा रही है कि इकोनॉमी पर इसकी सबसे ज़्यादा मार पड़ेगी। ऐसा ही जैसे अमेरिका ने कहा था कि हमारी इकोनॉमी ठप हो जाएगी इसलिए हम बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं ले सकते। तो अगर आप देखेंगे वैसे ही कई देश ऐसे हैं, जैसे स्वीडन है, स्वीडन ने भी इसी बात को कहा है कि उनकी इकोनॉमी बैठ जाएगी इसलिए वो लॉकडाउन नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं ले सकते। तो भारत में क्योंकि लॉकडाउन का ऐलान हुआ है और इस वायरस के संक्रमण को ये फैले ना, इसको रोकने के लिए हुआ है, लेकिन आप ये देखेंगे कि जो टूरिज्म इंडस्ट्री है, होटल इंडस्ट्री है, उस पर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ा है। इसके अलावा जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, फूड प्रोडक्ट्स हैं और जो छोटे मोटे जैसा मैंने कहा जो काम धंधे, उन पर भी इसका असर पड़ा है। और ऐसे में जब ये इंडस्ट्रीज प्रोडक्शन नहीं करेंगी, उत्पादन नहीं करेंगी, तो कहाँ से अपने जो वर्कर्स हैं उनको रोजगार दे पाएंगी और कैसे उनको सैलरी मिलेगी और कैसे कंपनियां चलेंगी। क्योंकि अभी नोटबंदी और जीएसटी के बाद भी ये देखा गया कि जो ये स्मॉल इंडस्ट्रीज है, जो छोटे काम धंधे वाले लोग हैं, उन्हें काफ़ी परेशानी हुई और उससे वो उबर रहे हैं और उबरने की कोशिश में थे कि ये जो लॉकडाउन है इससे उन्हें खासी खासी मुश्किल होती हुई दिख रही है। तो ये जो आर्थिक मंदी इस लॉकडाउन के बाद आएगी, इससे निपटने के लिए भी सरकार के पास एक अच्छा पैकेज होना चाहिए, सरकार के पास एक अच्छा ऐलान होना चाहिए, अच्छी घोषणाएं होनी चाहिए कि वो किस तरीके से लोगों को राहत दे पाएगी। सबसे पहले तो इस 21 दिन के कंप्लीट लॉकडाउन के दौरान लोगों को राशन मिले, सबसे पहले इसकी व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि जो लोग दिहाड़ी मजदूर हैं वो लोग दूसरे शहरों में रहते हैं, बड़े महानगरों में रहते हैं, वहाँ पर उनके पास संसाधन नहीं है, तो रोज कमाने खाने वाली स्थिति है। जो जैसा मैंने कहा कि उन लोगों को सबसे पहले राशन मिल सके, खाना मिल सके, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद जो आर्थिक मंदी का जो दौर है, जैसा कहा जा रहा है कि इससे जीडीपी गिर सकती है, इकोनॉमी पे बड़ा असर पड़ेगा, नोटबंदी और जीएसटी ने जैसा इम्पैक्ट किया उससे ज़्यादा ये इम्पैक्ट इसका लॉकडाउन का होगा। तो ऐसी स्थितियों में सरकार को ये जो निम्न वर्ग का तबका है, गरीब वर्ग का तबका है, इसके इसको ध्यान में रखकर इसे जो बेहतर से बेहतर सुविधाएं हों उन्हें वो देने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि कई सारी रिपोर्ट्स ऐसी आ रही हैं कि दुनिया भर में इस कोरोना वायरस के कारण जो कंप्लीट लॉकडाउन जो हुआ है, दुनिया के देशों में आना जाना बंद हो गया, रोजगार बंद हो गया है, तो इस वजह से असर इकोनॉमी पर पड़ेगा और सारे भारत के ही क्या, सभी मुल्कों की सरकारों को इस दिशा में जरूरी कदम उठाने चाहिए, जिससे कि जो निम्न वर्ग तबका है, मध्यम निम्न वर्ग का तबका है, उसको बहुत ज़्यादा मुश्किलें पेश ना आए। Satya Hindi डॉट कॉम में आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मुद्दों पर हमारी बातचीत आपसे आगे भी जारी रहे। धन्यवाद।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।